नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? I hope आप सब मज़े में ही होंगे। दोस्तों आज की वाली वीडियो काफ़ी ज़्यादा धमाकेदार होने वाली है, because आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को एक ऐसा स्टॉक बताने जा रहा हूं जिसने यहाँ पे पूरे एक हज़ार परसेंट का dividend अनाउंस किया है। जी हाँ दोस्तों, पूरे वन थाउजेंड परसेंट का dividend यहाँ पे अनाउंस किया है एक स्टॉक ने। एंड आज की इस वीडियो के अंदर उसी स्टॉक की मैं आप लोगों को पूरी डिटेल्स दूंगा। बात करेंगे इसके फंडामेंटल्स की, फाइनेंशियल्स की, शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की, एंड साथ ही साथ में बताऊंगा इसी dividend को देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट क्या होने वाली है। तो चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप इस वीडियो को एंड तक देखना है, कहीं पे भी स्किप मत करना, because अगर आप इस वीडियो को कहीं पे भी स्किप करोगे तो आप काफी ज्यादा इन्फॉर्मेशन मिस कर जाओगे इसी स्टॉक के बारे में, जो कि पर्सनली मैं नहीं चाहता यहाँ पे आप कोई भी इन्फॉर्मेशन मिस करो, इसलिए इस वीडियो को एंड तक देखना एंड कहीं पे भी स्किप मत करना। चलिए दोस्तों, अभी के अभी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बताता हूं आपको कौन सा स्टॉक जिसने यहाँ पे धमाकेदार dividend अनाउंस किया है पूरे एक हज़ार परसेंट का। दोस्तों इस स्टॉक का नाम बता देने से पहले मैं आप लोगों को इसके कुछ और डिटेल्स के बारे में बता देता हूं। तो चलिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं स्टॉक के पास्ट रिटर्न्स की। तो अगर मैं इसकी बात करूं ऑल टाइम रिटर्न्स की, तो टू थाउजेंड टेन से लेकर अब तक टू थाउजेंड ट्वेंटी टू तक लास्ट ट्वेल्व ईयर्स के अंदर में स्टॉक ने seven hundred and thirty nine point three three percent के रिटर्न्स दिए हैं, जो कि अगर हम देखें तो ट्वेल्व ईयर्स के हिसाब से काफ़ी अच्छे रिटर्न्स हैं। वहीं अगर हम बात करें स्टॉक के करंट प्राइस की, तो करंटली four thousand six hundred and sixty five rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। एंड वहीं अगर हम बात करें स्टॉक के परफॉर्मेंस की, तो जो फिफ्टी टू वीक लो है स्टॉक का फोर थाउजेंड टू हंड्रेड and eighteen rupees का है। एंड वहीं जो फिफ्टी टू वीक हाई है वो five thousand six hundred and sixty seven rupees का है। तो स्टॉक का जो करंट प्राइस है करंटली अपने फिफ्टी टू वीक लो की तरफ मूव कर रहा है, जो कि हमें बताता है कि ये जो स्टॉक है अभी एक डाउनवर्ड ट्रेंड के अंदर में मूव कर रहा है। चलिए अब बात कर लेते हैं इस कंपनी के फंडामेंटल्स की। तो सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पे मार्केट कैपिटलाइजेशन की। तो इस कंपनी की जो मार्केट कैप है वो twenty one thousand two hundred and nineteen crore की है। वहीं जो पीई रेशियो है थर्टी पॉइंट टू जीरो का है, काफी सही है पीई रेशियो। पीबी रेशियो की बात करें तो एट पॉइंट फोर वन का, इंडस्ट्री पीई फोर्टीन का है। डेट टू इक्विटी रेशियो zero point zero three का, एक तरह से कह सकते हैं आप कंपनी डेट फ्री है, because company के ऊपर डेट टू इक्विटी रेशियो काफी कम है, मतलब डेट काफी ज्यादा कम है। आरओई की बात करें, रिटर्न ऑन इक्विटी काफी ज्यादा अच्छी है twenty five point four three percent की। ईपीएस है one hundred and fifty six point three five का, dividend यील्ड है टू पॉइंट वन टू परसेंट की, बुक वैल्यू है स्टॉक की six hundred and forty point five four rupees की। एंड वहीं अगर हम बात करें फेस वैल्यू की, तो वो है यहाँ पे टेन रुपीज की। ये तो हो गई फंडामेंटल्स की बात। अब चलिए बात कर लेते हैं इस कंपनी के फाइनेंशियल्स की। तो सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पे रेवेन्यू की टू थाउजेंड एटीन से लेकर टू थाउजेंड ट्वेंटी टू तक के डेटा की। तो टू थाउजेंड एटीन में था रेवेन्यू टू थाउजेंड सेवन hundred and forty nine crore का, एंड उसके बाद लगातार हर साल यहाँ पे रेवेन्यू इंक्रीज ही होता आ रहा है टू थाउजेंड एटीन से, एंड करंट ईयर टू थाउजेंड ट्वेंटी टू के अंदर में फोर थाउजेंड सेवन hundred and thirty four crore पे आ चुका है। चलिए बात कर लेते हैं इस कंपनी के प्रॉफिट की। तो टू थाउजेंड एटीन में प्रॉफिट था सिर्फ थ्री हंड्रेड करोड़ का, एंड उसके बाद लगातार बढ़ने के बाद में हर एक साल यहाँ पे प्रॉफिट भी इंक्रीज हुआ है रेवेन्यू के साथ, एंड करंट ईयर टू थाउजेंड ट्वेंटी टू के अंदर में सिक्स हंड्रेड एंड फोर्टी फाइव करोड़ पे आ चुका है। चलिए बात कर लेते हैं इस कंपनी की नेटवर्थ की। तो टू थाउजेंड एटीन के अंदर में नेटवर्थ थी one thousand seven hundred and seventy eight crore की, एंड लगातार टू थाउजेंड ट्वेंटी तक ये इंक्रीज होती गई, एंड टू थाउजेंड ट्वेंटी के अंदर में टू थाउजेंड फाइव hundred and seventy two crore पे आ गई थी। बट टू थाउजेंड ट्वेंटी के बाद में थोड़ी सी स्टेबल हो गई, या फिर आप कह सकते हैं थोड़ी सी डाउनफॉल में आ गई। ज़्यादा डाउनफॉल नहीं आया, बस हल्का सा आया है, जहाँ पे टू थाउजेंड ट्वेंटी वन में टू थाउजेंड फाइव hundred and fifty crore पे आ गई थी। एंड वहीं अभी करंट ईयर टू 2022 के अंदर में 2524 करोड़ पे आ चुकी है। चलिए अब बात कर लेते हैं इस कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की। तो सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पे सितंबर 2021 के पैटर्न्स की, देन उसे हम कंपेयर करेंगे यहाँ पे सितंबर 2022 से। तो सितंबर 2021 के अंदर में प्रमोटर्स के पास यहाँ पे 71.43% स्टेक था कंपनी के अंदर, रिटेल Investors के पास 13.32% का स्टेक था, म्यूचुअल फंड हाउसेस के पास 9.05%, अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस के पास 3.15% का स्टेक था एंड फॉरेन इंस्टीट्यूशंस के पास 3.05% का स्टेक था। अब चलिए इसे कंपेयर कर लेते हैं सितंबर 2022 से। तो जो प्रमोटर्स की करंट होल्डिंग है एक्जैक्टली सेम है 71.43% की। रिटेल Investors की बात करें तो करंट होल्डिंग 12.81% पे आ चुकी है। अप्रॉक्सीमेटली यहाँ पे 1% या फिर 0.8% आप कह सकते हैं हमें यहाँ पे सेलिंग देखने को मिली है रिटेल Investors की तरफ से। चलिए अब बात कर लेते हैं यहाँ पे म्यूचुअल फंड हाउसेस की। तो अगर हम बात करें म्यूचुअल फंड हाउसेस की तो इनकी जो करंट होल्डिंग है 9.7% पे आ चुकी है। अप्रॉक्सीमेटली यहाँ पे 0.65% की हमें परचेजिंग देखने को मिली है म्यूचुअल फंड हाउसेस की तरफ से। फॉरेन इंस्टीट्यूशंस की बात करें तो इनकी करंट होल्डिंग 3.10% पे आ चुकी है। अप्रॉक्सीमेटली यहाँ पे 0.05% की हमें परचेजिंग देखने को मिली है फॉरेन इंस्टीट्यूशंस की तरफ से। चलिए बात कर लेते हैं अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस की। तो इनकी करंट होल्डिंग 2.96% पे आ चुकी है, पहले यहाँ पे थी 3.15% की एंड अभी करंटली 2.96% पे आ चुकी है। तो अप्रॉक्सीमेटली हमें यहाँ पे 0.19% की सेलिंग देखने को मिली है अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस की तरफ से। तो all over share holding patterns की बात करें तो काफी ज्यादा अच्छे हैं, हमें सारी हेल्दी ट्रांजैक्शंस यहाँ पे देखने को मिल रही हैं। चलिए बात कर लेते हैं स्टॉक के नाम की। तो कंपनी का नाम है Bayer crop science limited and company का जो एनएसई कोड है वो है B A Y E R C R O P. And वहीं अगर हम बात करें कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की तो कंपनी ने यहाँ पे 1000% का dividend अनाउंस किया उसकी फेस वैल्यू यानी कि टेन रुपीज़ के हिसाब से। एंड यहाँ पे जो dividend की वैल्यू बनती है वो हंड्रेड रुपीज़ पर स्टॉक के हिसाब से बनती है। एंड इस dividend को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो सेवनटीन्थ ऑफ नवंबर की होने वाली है। एंड वहीं जो रिकॉर्ड डेट है वो होने वाली है नाइनटीन्थ ऑफ नवंबर की। तो अब अगर आपको स्टॉक को परचेस करना है ताकि यहाँ पे आपको इसके dividend का बेनिफिट मिल पाए तो आपको स्टॉक को उसकी एक्स डेट यानी कि सेवनटीन्थ ऑफ नवंबर से पहले पहले परचेस करना होगा। तो दोस्तों आज की वीडियो के अंदर इतना ही। अब अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा बिकॉज फिनो मीडिया के अंदर आपको ऐसी stock market से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल देन बाय।